सेना सूबेदार राजस्थान से बेटे की शादी में घर आए बदमाश उठा ले गए, सिवान पुलिस ने राज खोला। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS BIHAR। बेटे की शादी में गांव अपने घर आया था भारतीय सेना की सूबेदार, हो गया अपहरण, पुलिस खोजने गई तो क्यों भागने लगा। गोपालगंज, सिवान, छपरा तक चर्चाओं का माहौल गर्म हो गया। पुलिस टीम बनाकर ढूंढ रहे थे और सेना के सूबेदार क्यों पुलिस से छुप छुप कर भाग रहे थे, पुलिस ने बता दिया ऐसी कहानी जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। जी हां, दरअसल बता दें कि सिवान जिले के बसंतपुर थाना क्षेत्र के कथित रूप से अपहृत गोपालगंज जिला निवासी सेना के सूबेदार को छपरा के भगवान बाजार थाना क्षेत्र से सकुशल बरामद कर लिया गया है। प्रखंड के तीनों जिलों से जुड़ा होने के कारण ये मामला काफी चर्चित हो गया था। बसंतपुर थाना अध्यक्ष मुकेश कुमार ने बताया कि लगातार मोबाइल का लोकेशन सारण जिले का ही मिल रहा था। जिस जगह से बरामदगी हुई वहां पहले भी पुलिस लोकेशन के आधार पर पहुंच चुकी थी, लेकिन वो छिप गया। थाना अध्यक्ष ने बताया कि वो अपने परिजनों से बात कर मोबाइल को स्विच ऑफ कर ले रहा था, इससे बरामदगी में देरी हुई। जैसे ही उसका लोकेशन भगवान बाजार थाना क्षेत्र का मिला, तत्काल वहां की पुलिस से संपर्क साधा गया। बसंतपुर व भगवान बाजार थाने की पुलिस ने उसे बरामद कर लिया। हालांकि इस दौरान उसने भागने की भी कोशिश की। ऐसे में इस बात का कयास भी लगाया जा रहा है कि अगर उसका वाकई अपहरण किया गया था तो पुलिस को देख वो भाग क्यों रहा था। पुलिस ने बरामदगी के बाद रविवार को उसकी मेडिकल जांच कराई। थाना अध्यक्ष ने बताया कि सोमवार को उसे एक के बयान के लिए कोर्ट में पेश किया जाएगा। आखिर पुलिस को देखकर सेना के सूबेदार क्यों भाग रहा था, उसके पीछे क्या राज है, क्या कुछ बता है। बता दें कि सेना के सूबेदार गोपालगंज जिले के बैकुंठपुर थाना क्षेत्र का चमनपुरा निवासी स्वर्गीय श्रीचरण पांडे के पुत्र उमेश पांडे के अपहरण की प्राथमिकी उनके भाई संजय कुमार पांडे ने बसंतपुर थाने में दर्ज कराते हुए लकड़ी नबीगंज ओपी क्षेत्र के परौली निवासी दो लोगों को आरोपी बताया था। मामले में कांड संख्या एक सौ उनसठ बटे तेईस दर्ज कर बसंतपुर पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई थी। इस बीच चर्चा हुई कि फिरौती के लिए आठ लाख रुपए की मांग भी की गई है। पुलिस आधुनिक तकनीक से पूरे मामले की जांच में जुटी है। थाना अध्यक्ष मुकेश कुमार ने बताया कि जल्द ही पूरे मामले का खुलासा कर लिया जाएगा। हालांकि इस मामले में अभी कई खुलासे होने बाकी है। सेना का सूबेदार उमेश पांडे बेटे मोहित पांडे की शादी को लेकर राजस्थान से गांव आया है। इस बीच ये मामला हो गया। मामला उस समय और विवादास्पद हो गया जब बसंतपुर में एफआईआर दर्ज होने के बाद सूबेदार के बेटे ने अपने ही घर वालों पर अपहरण की आशंका जता दी। पुलिस ने तत्काल दोनों को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू की, लेकिन उनकी कोई संलिप्तता नहीं मिलने पर छोड़ दिया गया। फिलहाल बरामदगी के बाद सभी ने चैन की सांस ली है। यहाँ पर बता दें कि परौली गांव के दो लोगों पर एफआईआर दर्ज होने के बाद क्षेत्र में ये चर्चा शुरू हो गई कि दाल में कुछ न कुछ जरूर काला जरूर है। इस मामले के पीछे क्या कुछ कहानी है जो पूरी तरह से अभी साफ नहीं हो पाई है। अपहरण से लेकर बरामदगी तक कैसे क्या हुआ, खुलासा पुलिस जल्द ही करेगी। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।